अस्सलाम वालेकुम नाइन क्लास। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे और आपने अपने प्रीवियस लेक्चर्स को अच्छे से याद कर लिया होगा। आज हमारा बायोलॉजी का लेक्चर नंबर 5A है, जिसमें हम चैप्टर नंबर 3 बायोडाइवर्सिटी को स्टडी करेंगे। हमारे आज के टॉपिक्स हैं 3 kingdom system, 5 kingdom system, the 5 kingdoms और status of virus.
First topic है हमारे पास 3 kingdom classification system. In 1866 Ernst Haeckel solved the first objection and proposed a third kingdom that is Protista to accommodate Euglena like organism. He also included bacteria in kingdom Protista. In this system fungi were still included in the kingdom Plantae. तो स्टूडेंट्स, हम लोगों ने जब 2 किंगडम सिस्टम पढ़ा था तो हमें ये चीज़ पता लगी थी कि हमने, अ, दो किंगडम्स जो हैं वो बनाए हैं, एक एनिमेलिया का और प्लांटी का, और उसमें ऐसे भी जानदार मिक्स कर दिए हैं जो कि दोनों से मिलते जुलते हैं। तो इसका हल निकाला अर्नस्ट हैकल ने और उसने क्या किया कि एक नया किंगडम सजेस्ट किया जिसका नाम प्रोटिस्टा रखा, जिसमें यूग्लीना लाइक ऑर्गेनिज्म जो हैं वो रखे। यानी यूग्लीना एक ऐसा ऑर्गेनिज्म है जो कि प्लांट और एनिमल दोनों से मिलता जुलता होता है। कुछ काम जो है वो इसके फंक्शंस जो हैं वो प्लांट ही जैसे, प्लांट्स जैसे होते हैं और कुछ एनिमल्स जिस तरह के होते हैं। और फिर बैक्टीरियाज को भी जो है वो प्रोटिस्टा किंगडम में ही रखा गया, लेकिन फिर भी अभी फंजाई जो है वो किंगडम प्लांटी में ही शामिल थी। This system did not clear the difference between prokaryotes and eukaryotes. और इसमें मसला क्या आया कि पहला मसला ये था कि प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स का फ़र्क जो है वो वाज़ेह नहीं हुआ था। Some biologist disagreed about the position of fungi in kingdom Plantae. और फिर कुछ लोगों ने फंजाई की जो है वो पोजीशन पे भी क्वेश्चन किया कि ये किंगडम प्लांटी में क्यों है, जबकि इसके भी कुछ करेक्टरिस्टिक्स जो हैं वो एनिमल्स से मिलते जुलते हैं। Fungi resemble plants in many ways but are not autotrophs. Fungi plant से हर हाल में मिलती जुलती है लेकिन ऑटोट्रॉफ नहीं है, यानी अपना खाना खुद प्रिपेयर नहीं करती, जैसे एनिमल्स अपना खाना खुद प्रिपेयर नहीं करते और दूसरे पर डिपेंड करते हैं। There are special form of heterotrophs that get their food by absorption. ये हेटरोट्रॉफ की एक स्पेशल फॉर्म है कि ये अपना खाना जो है वो जज्ब करके हासिल करती है, किसी चीज़ पे भी बैठ के उससे खाना जो है वो जज्ब कर लेती है। They do not have cellulose in their cell wall, rather possess chitin. और इनकी सेल वॉल में जो है वो सेलुलोज मौजूद नहीं होता है, जो कि प्लांट की सेल वॉल में सेलुलोज मौजूद होता है, जबकि इनकी सेल वॉल में क्या मौजूद होता है, काइटिन। तो ये 3 किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम भी फेल हो गया और इसके बाद पेश किया गया 5 kingdom classification system. In 1937 E Chatton suggested the terms of prokaryotic to describe bacteria and eukaryotic to describe animal and plant cells. और फिर 37 में, 1937 में ई चैटोन साइंटिस्ट ने दो टर्म्स जो हैं वो यूज़ की, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक वर्ड यूज़ किया गया बैक्टीरिया के लिए और यूकैरियोटिक वर्ड यूज़ किया गया एनिमल और प्लांट सेल्स के लिए। In 1967 Robert Whittaker introduced the 5 kingdom classification system. This system is based on. और 1967 में रॉबर्ट विटाकर ने फिर 5 किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम जो है वो प्रपोज किया, पेश किया।
इस सिस्टम की बेसिस क्या थी वो देख लेते हैं। The levels of cellular organization I prokaryotic, unicellular eukaryotic and multicellular eukaryotic. सबसे पहली चीज़ उन्होंने इस चीज़ का ध्यान रखा कि जो हम डिवीजन कर रहे हैं ऑर्गेनिज्म की वो प्रोकैरियोट्स हैं कि यूकैरियोट्स हैं, अगर यूकैरियोट्स हैं तो यूनिसेलुलर हैं कि मल्टी सेलुलर हैं। फिर दूसरा चीज़ उन्होंने ध्यान रखा प्रिंसिपल मोड ऑफ न्यूट्रिशन, कि उनका खाना हासिल करने का तरीका क्या है। वही चीज़ ऑटोट्रॉफ हैं, खुद खाना तैयार करते हैं, हेटरोट्रॉफ हैं, किसी और पे डिपेंड करते हैं, कि एब्जॉर्प्टिव हैं, कि खाना जो है वो किसी से एब्जॉर्ब करके हासिल करते हैं। In 1988 Margulis and Sachwitz modified the five kingdom classification system of Whittaker, और फिर इसमें मजीद मॉडिफिकेशन की गई 1988 में मार्गुलिस और सचवार्ड्स की जानिब से। They considered genetics along with cellular organization and mode of nutrition in classification, और फिर इन्होंने जीन्स को भी कंसीडर किया डिवीजन के दौरान, क्लासिफिकेशन के दौरान। They classified the organism into same fi-, five kingdom as proposed by Whittaker, और जो पांच किंगडम विटाकर ने यूज़ किए थे वही पांच किंगडम भी मार्गुलिस और सचवार्ड्स ने यूज़ किए और इस्तेमाल करके अपना सिस्टम प्रपोज किया। और वो फाइव किंगडम्स के नाम क्या हैं? किंगडम मोनेरा और kingdom Protista, kingdom Fungi, kingdom Plantae और किंगडम एनिमेलिया। आइए इनको एक एक करके स्टडी कर लेते हैं। पहला है kingdom Monera. It includes prokaryotic organism. इनमें शामिल होते हैं ऐसे ऑर्गेनिज्म जो कि प्रोकैरियोट्स होते हैं। तो स्टूडेंट्स अब यहाँ पे ये जानना ज़रूरी है कि प्रोकैरियोट्स और यूकैरियोट्स कौन से ऑर्गेनिज्म होते हैं। आपने फ़िलहाल इसको ये याद रखना है, ऐसे जानदार जिनमें न्यूक्लियस प्रोमिनेंट मौजूद ना हो हम उनको प्रोकैरियोट्स कहेंगे, और जिनमें न्यूक्लियस प्रोमिनेंट तौर पर मौजूद हो उनको यूकैरियोट्स कहेंगे। बाकी का डिफरेंस हम चैप्टर नंबर 4 में स्टडी करेंगे। तो किंगडम मोनेरा में ऐसे जानदार शामिल होते हैं जो कि प्रोकैरियोटिक होते हैं। They are made of prokaryotic cells. इनके सेल्स जो हैं वो प्रोकैरियोट होंगे, यानी इनका न्यूक्लियस वाज़ेह नहीं होगा। मोनेरन्स आर यूनिसेलुलर, इनकी बॉडी जो है वो एक सेल पे होगी। Although some type form chains, cluster और कॉलोनीज ऑफ सेल। और कुछ टाइप्स होती हैं जो कि चेन बना लेंगे, क्लस्टर बना लेंगे और कॉलोनीज बना लेंगे, लेकिन उनका सेल अलग-अलग ही काम करेगा। जैसे कि हमने कॉलोनियल ऑर्गेनाइजेशन में पढ़ा था कि रहते एक जगह हैं लेकिन अपने सारे फंक्शंस जो हैं वो अलग-अलग परफॉर्म करते हैं। Prokaryotic cells are radically different from eukaryotic cell. Prokaryote cell जो हैं वो यूकैरियोट से अलग होते हैं। मोस्ट आर हेटरोट्रॉफिक। जो मोनेरा थे, किंगडम मोनेरा में जो ऑर्गेनिज्म शामिल थे वो ज़्यादातर हेटरोट्रॉफ थे, यानी अपने खाने के लिए दूसरों पर डिपेंड करते थे। But some perform photosynthesis because they have chlorophyll in their cytoplasm. लेकिन कुछ ऐसे थे जो अपना खाना खुद प्रिपेयर कर लेते होते थे, अपना फूड खुद प्रिपेयर कर लेते होते थे क्योंकि उनके पास क्लोरोफिल मौजूद था। Within this kingdom there are two different kinds of organism, that is bacteria and cyanobacteria. और इसमें दो तरह के जानदार जो हैं वो शामिल किए गए, पहला बैक्टीरिया और दूसरा साइनोबैक्टीरिया। बैक्टीरिया टोटली हेटरोट्रॉफ थे और साइनोबैक्टीरिया जो है वो उनके पास क्लोरोफिल मौजूद था जो कि अपना खाना खुद तैयार करते थे। फिर आता है हमारे पास kingdom Protista. It includes eukaryotic, unicellular and simple multicellular organism. Kingdom Protista में सा-, शामिल किए गए यूनि-, यूकैरियोटिक, यूनिसेलुलर ऐसे जानदार जिनके न्यूक्लियस जो है वो पूरी तरह प्रोमिनेंट थे और उनकी बॉडी जो है वो सिर्फ एक सेल पर मुश्तमिल थी। यूनिसेलुलर मतलब एक सेल पर मुश्तमिल थी। एंड सिंपल मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म और ऐसे जानदार जिनकी बॉडी एक से ज़्यादा सेल्स पर मुश्तमिल थी लेकिन कॉम्प्लेक्सिटी नहीं थी। There are three main types of protist. और फिर प्रोटिस्ट को आगे तीन टाइप्स में डिवाइड किया गया, पहला एल्जी, दूसरा प्रोटोन्स और तीसरा प्रोटोजोन्स और तीसरा fungi like. Algae are unicellular, colonial और सिंपल मल्टीसेलुलर। एल्जी जो हमारे पास होती है वो यूनिसेलुलर भी होती है यानी वन सेल भी होती है, कॉलोनियल भी हो सकती है यानी उसी तरीके से कॉलोनी में रहेगी, अपने अपने सेल्स अपने तरीके से काम करेंगे, या सिंपल मल्टीसेलुलर भी हो सकती है यानी इकट्ठे भी काम कर सकते हैं। They resemble plant cells with cell walls and chlorophyll in chloroplast. Algae जो है वो हमारे पास प्लांट सेल से बहुत मिलती जुलती है क्योंकि इनकी, अ, जो क्लोरोप्लास्ट है उसमें क्लोरोफिल मौजूद होता है और इनकी जो सेल वॉल होती है वो भी बहुत ज़्यादा रिजेंबल करती है प्लांट सेल से। Simple multicellular means that they do not have multicellular sex organs and do not form embryos during their life cycle. और सिंपल मल्टीसेलुलर का मतलब ये है कि इनके पास जो सेक्स ऑर्गन्स हैं वो मल्टीसेलुलर, अ, नहीं थे और ये अपनी लाइफ में खुद एम्ब्रियोज जो है वो नहीं प्रोड्यूस करते। प्रोटोजोन्स, एम्ब्रियोज मतलब नया जानदार, छोटा नया जानदार। Protozoans resembles animal whose cells lack chlorophyll and cell walls. और प्रोटोजोन्स ऐसे, अ, जानदार इसमें शामिल किए गए जो, अ, जानवरों से यानी एनिमल से मिलते जुलते थे, जिनकी बॉडी में क्लोरोफिल और सेल वॉल नाम की चीज़ मौजूद नहीं थी। और आखिरी चीज़ जो तीसरी टाइप थी वो सम प्रो-, प्रोटिस्ट और फंजाई लाइक थे, और कुछ ऐसे प्रोटिस्ट भी थे जो फंजाई लाइक थे। अब फंजाई लाइक किस तरह थे वो हम फंजाई में ही पढ़ लेते हैं। हमारे पास kingdom fungi, it includes eukaryotic multicellular heterotroph which are absorptive in their nutritional mode. इसमें शामिल किए गए ऐसे जानदार जिनकी बॉडी जो है वो ट्रू न्यूक्लियस यानी, अ, प्रोमिनेंट न्यूक्लियस पे मुश्तमिल थी, एक से ज़्यादा सेल्स थे बॉडी में और हेटरोट्रॉफ थे और अपना खाना दूसरों से हासिल करते थे, which are absorptive in their nutritional mode, e g mushrooms, जो कि खाना जज्ब करके हासिल करते थे हेटरोट्रॉफ्स के तौर पर। जैसे कि मिसाल के तौर पे मशरूम यहाँ पे लिखा गया, आप घर में देखते हैं ब्रेड को अक्सर फंगस लग जाती है तो वो भी उसमें से न्यूट्रिशन जो है वो जज्ब कर लेते हैं। Most fungi are decomposers, they live on organic material, secrete digestive enzyme and absorb small organic molecule formed by the digestion of enzymes. और ये क्या करते हैं कि ये डाइजेस्टिव एंजाइम्स रिलीज करते हैं, उसकी वजह से उस पर जो मटेरियल, ऑर्गेनिक मटेरियल होता है, उनके इस्तेमाल का जो मटेरियल होता है वो डाइजेस्ट हो जाता है और वो उन छोटे-छोटे मॉलिक्यूल्स को हासिल करके अपनी फूड रिक्वायरमेंट को पूरा कर लेते हैं। नेक्स्ट है kingdom Plantae, it includes eukaryotic multicellular autotrophs. ऐसे जानदार शामिल होते हैं इसमें जो कि प्रोमिनेंट न्यूक्लियस रखते हैं अपने सेल में, एक से ज़्यादा सेल्स मौजूद होते हैं बॉडी में और ऑटोट्रॉफ्स होते हैं, यानी अपना खाना खुद प्रिपेयर करते हैं। Plants are autotrophic in nutritional mode, making their own food by photosynthesis. Plants जो हैं वो ऑटोट्रॉफिक होते हैं अपने न्यूट्रिशनल मोड में, यानी अपना खाना खुद प्रिपेयर करते हैं और किसके थ्रू करते हैं? फोटोसिंथेसिस के through. They have multicellular sex organs and form embryos during in their life cycle, और ये अपनी लाइफ में एम्ब्रियोज बनाते हैं, जैसे कि आपने सीड्स वगैरह को देखा है। Mosses, ferns and flowering plants are included in this kingdom, और इसमें बहुत सारे मोसेस, फर्न्स और फ्लावरिंग प्लांट्स, ऐसे फल जो कि, सॉरी, ऐसे पौधे जो कि फूल देते होंगे, वो भी इसमें शामिल किए गए। Kingdom Animalia, it includes eukaryotic multicellular consumers. इसमें ऐसे जानदार शामिल किए गए जो कि यूकैरियोट थे, यानी उनके न्यूक्लियस ट्रू थे, उनमें न्यूक्लियस प्रोमिनेंटली मौजूद था। इसके बाद मल्टी सेलुलर थे, बॉडी जो है वो एक से ज़्यादा सेल्स पे मुश्तमिल थी, जैसे कि हम इंसान भी इसी में शामिल हैं। और कंज्यूमर यानी ये दूसरों से खाना लेके इस्तेमाल करते थे। Animals live mostly by ingesting food and digesting it within specialised cavities. और एनिमल्स जो हैं वो खाने को हासिल करते हैं और फिर उसे अपनी स्पेशल कैविटीज़ में, जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम में हज़म करते हैं। They lack cell well, cell wall and show movement. और इनके बॉडी में जो सेल्स मौजूद होते हैं उसमें सेल वॉल मौजूद नहीं होती और ये मूवमेंट जो है वो शो करते हैं। इसके बाद हमारे पास नेक्स्ट टॉपिक आता है status of virus. Students, status of virus से पहले ये जो हमने अभी पांच टॉपिक्स को स्टडी किया है, फाइव किंगडम्स को, ये टेबल में डिटेल में दिए गए हैं। आप चाहें तो इस टेबल को याद करके अपनी वर्डिंग्स में लिख सकते हैं या आप उन पांचों पॉइंट्स को अच्छे से याद करके भी लिख सकते हैं। Five kingdom system board based important long question भी है और शॉर्ट के तौर पे भी आता है। इसके बाद हमारे पास आता है स्टेटस ऑफ virus. तो आपने अब तक जब हमने ये पांच किंगडम्स पढ़े तो आपने ये देखा होगा कि हमारे पास ये जो virus है इन पांचों किंगडम्स में कहीं पे भी इंक्लूड नहीं हुआ। इसकी वजह क्या है वो यहाँ पे हम स्टडी करेंगे। Viruses are the border line of living and non living, क्योंकि virus जो है वो लिविंग और नॉन लिविंग की बॉर्डर लाइन पे होता है, यानी कि जब ज़रूरत होती है तो जानदार में शामिल हो जाएगा, बन जाएगा, और जब ज़रूरत होगी तब नॉन लिविंग हो जाएगा, आ, मतलब कि लाइफ वाले करेक्टरिस्टिक्स पोजेस नहीं करेगा। Due to their crystalline nature they are considered as non living, क्योंकि ये क्रिस्टलाइन होते हैं नेचर में, इनकी जो स्ट्रक्चर है वो क्रिस्टलाइन होता है, इसलिए इनको नॉन लिविंग कंसिडर किया जाता है। They are acellular, I they do not have cellular organisation yet show some characters of living organism. ये ए सेलुलर होते हैं, मतलब इनकी जो करेक्टरिस्टिक्स होती हैं वो सेल्स मौजूद होने वाली नहीं होती, इनकी बॉडी में सेल्स मौजूद होने वाले करेक्टरिस्टिक्स नहीं होते, लेकिन फिर भी कुछ ऐसे करेक्टरिस्टिक्स शो करते हैं जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के। मिसाल के तौर पे दे पोजेस डीएनए, इनकी बॉडी में जो है वो डीएनए मौजूद होता है। Viruses contain either RNA और DNA normally encased in protein coat.
Viruses की बॉडी में या तो आरएनए मौजूद होगा या डीएनए, जो कि एक प्रोटीन कोट में जो है वो मौजूद होगा। They reproduce only in living cells. जब ये किसी लिविंग सेल में दाखिल होते हैं तो ये रिप्रोड्यूस करते हैं, मतलब अपनी जैसी ही जनरेशन जो हैं वो पैदा करते हैं और जानदार बनाते हैं। Where they cause a number of disease, और जब ये जानदार बनाते हैं तो बहुत सारी जो है वो बीमारियां पैदा करते हैं। मिसाल के तौर पे आप लोग आजकल देख रहे हैं कोविड नाइन्टीन, ये भी virus की वजह से स्प्रेड हो रही है। दरअसल ये भी लिविंग सेल में आके अपने आप को डिवाइड करते हैं और बहुत सारी जो है वो कॉपीज़ बना लेते हैं। They are not considered as organism and does not included in the five kingdom classification system. और इनकी इस बॉर्डर लाइन पे होने की वजह से, यानी नॉन लिविंग और लिविंग की बॉर्डर लाइन होने की वजह से इसको किसी किंगडम में शामिल नहीं किया। Prions and viroids are acellular particles and are not included in the five kingdom classification system. Prions and viroids जो हैं वो acellular particles हैं। ये हमारे पास viruses की टाइप है, साइड बॉक्स पे लिखा है, आपने इसको अच्छे से रीड कर लेना है। भी 5 kingdom classification system में शामिल नहीं है और वजह वही है सिंपल कि ये बॉर्डर लाइन पे होते हैं लिविंग और नॉन लिविंग के, और इनको नॉन लिविंग होने की वजह से 5 किंगडम्स में इंक्लूड नहीं किया गया। उम्मीद है स्टूडेंट्स आप लोगों को आज का लेक्चर समझ आ गया होगा। आपने इन लेक्चर्स को अच्छे से याद करना है। आपको पता है कि आपकी फ़िज़िकल क्लासेस जब होंगी तो इनके क्लास टेस्ट जो हैं वो लिए जाएंगे। इनको अच्छे से याद कर लीजिए। अल्लाह आपका हामी नासिर।